जय श्री राम दोस्तों, स्वागत है आपका श्री रामचरितमानस कथा में। पिछले भाग में हमने देखा कि विश्वामित्र के साथ राम और लक्ष्मण एक आम के बाग में विश्राम करते हैं। तब फिर जनक जी वहां आते हैं मिलने के लिए, उनकी अगवानी करने के लिए, और राम और लक्ष्मण के रूप को देखकर भाव विभोर हो जाते हैं। फिर उनका परिचय विश्वामित्र जी उनको देते हैं राजा जनक को। उसके बाद क्या होता है, वो नगर दिखा देखने के लिए जाते हैं। वही कथा आज हम कहेंगे। चलिए शुरू करते हैं आज का प्रसंग।
मुनि तव चरण देखि कहराऊ, कहि न सकऊँ निज पुण्य प्रभाऊ। सुंदर श्याम गौर दो भ्राता, आनंदों के आनंद दाता।
जब विश्वामित्र जी ने बताया कि ये दोनों राम और लक्ष्मण राजा दशरथ के पुत्र हैं और मेरे यज्ञ की रक्षा के लिए आए हैं और युद्ध में ढेर सारे राक्षसों को उन्होंने मार दिया है, तो राजा ने कहा, हे मुनि विश्वामित्र, आपके चरणों के दर्शन कर मैं अपना पुण्य प्रभाव कह नहीं सकता। ये मेरे किसी पूर्व जन्म के पुण्य का प्रभाव है कि आपके दर्शन हुए हैं। और ये सुंदर श्याम और गौर वर्ण के दोनों भाई भी आनंद को भी आनंद देने वाले हैं।
इनके प्रीति परस पर पावनी, कहन जाई मन भाव सुहावनी। सुनऊ नाथ कह मुदित विदेहु, ब्रह्म जीव इव सहज सनेहु।
इन दोनों भाइयों की आपस की प्रीति बड़ी पवित्र और सुहावनी है और वो मन को बहुत भाने वाली है, अच्छा लगने वाली है, पर वाणी से उसको हम कह नहीं सकते, उसका वर्णन नहीं किया जा सकता। विदेह जनक जी आनंदित होकर कहते हैं, हे नाथ सुनिए, ब्रह्म और जीव में इस तरह का भी ब्रह्म और जीव में भी इस तरह का स्वाभाविक प्रेम नहीं है जितना इन दोनों के बीच प्रेम है।
पुनि पुनि प्रभु चितौ नर नाहू, पुलक गात उर अधिक उछाहू। मुनि प्रशंसि नाई पद सीसु, चलेउ लवाई नगर यवनीसु।
राजा जनक बार बार प्रभु श्री राम को देखते हैं और वहां से उनकी दृष्टि हटना ही नहीं चाहती, एकदम मुग्ध हो गए हैं। प्रेम से शरीर उनका एकदम पुलकित हो रहा है और हृदय में भी एक अत्यंत उत्साह है। फिर मुनि की बड़ी तरह विश्वामित्र की ढेर सारी प्रशंसा करके और फिर उनके चरणों में सिर नवाकर राजा उन्हें नगर में लेकर चल पड़े।
सुंदर सघन सुखद सब काला, तहाँ बासुलय दीन भुआला। करी पूजा सब विधि सेवकाई, गयउ राउ गृह विदा कराई।
फिर राजा जनक उनको ले गए और एक सुंदर से महल में जो सब सभी मौसम में सुखदायक हो, आनंददायक हो, वहां राजा ने उन्हें ले जाके ठहराया और उसके बाद सब प्रकार से पूजा और सेवा किया मुनि विश्वामित्र के, और फिर विदा मांगकर अपने घर चल पड़े।
ऋषि संग रघुवंश मनि करि भोजनु विश्राम, बैठे प्रभु भ्राता सहित दिवस रहा भरि जाम।
रघुकुल के शिरोमणि प्रभु श्री रामचंद्र जी ऋषियों के साथ उस महल में भोजन और विश्राम करके भाई लक्ष्मण समेत बैठे और उस समय पहर भर दिन अभी रह गया था, एक पहर का दिन शेष बचा था।
लखन हृदय लाल साभिषेकी, जाई जनकपुर आई देखी। प्रभु भय बहुरी मुनि सकुचाही, प्रगट न कहई मनई मुसुकाही।
अब लक्ष्मण जी के मन में बड़ी लालसा इच्छा उत्पन्न हो रही है कि जाके जनकपुर देखाएं, किंतु प्रभु श्री रामचंद्र जी का डर है और मुनियों से भी वो संकोच बस हैं तो कह नहीं पा रहे हैं प्रकट में, और मन ही मन मुस्कुरा रहे हैं।
राम अनुज मन की गति जानी, भगत बछलता ही हसलानी। परम विनीत सकुचि मुस्काई, बोले गुर अनुशासन पाई।
जो भगवान राम तो अंतर्यामी है, छोटे भाई के मन की बात जान गए, समझ गए कि वो लक्ष्मण जी नगर देखना चाहते हैं। फिर उनके अंदर जो है भक्त वत्सलता उमड़ उमड़ आई, भक्त के प्रति जो प्रेम होता है, उन्हें लगा लक्ष्मण जी का मन है तो देख लेना चाहिए। फिर उन्होंने गुरु की आज्ञा लिया और बड़े विनय के साथ सकुचाते हुए मुस्कुरा के बोले,
नाथ लखनुपुर देखन चाही, प्रभु सकोच डर प्रगट न कहीं। जौ राउर आय सुमय पावऊं, नगर दिखाई तुरत ले आवऊं।
रामचंद्र जी ने कहा, हे मुनि, हे नाथ विश्वामित्र मुनि, लक्ष्मण जी जो है नगर देखना चाहते हैं, किंतु आपके डर और संकोच के कारण साफ साफ नहीं कह पा रहे हैं। यदि आपकी आज्ञा हो तो मैं इन्हें थोड़ा नगर दिखा के तुरंत वापस लेके आ जाता हूँ।
सुनि मुनि सुख बचन सप्रीति, कसन राम तुम राखऊँ नीति। धर्म सेतु पालक तुम ताता, प्रेम विवश सेवक सुखदाता।
जब रामचंद्र जी ने आज्ञा मांगी तो मुनीश्वर विश्वामित्र बड़े प्रेम से बोले, हे राम, तुम नीति की रक्षा कैसे न करोगे? तुम तो धर्म के धुरंधर हो, धर्म के पालन करने वाले हो। हे तात, तुम धर्म की मर्यादा का पालन करने वाले और प्रेम के वशीभूत होकर सेवकों को भी सुख देने वाले हो।
जाई देखिया महु नगरु, सुख निधान दो भाई। करहु सुफल सबके नयन, सुंदर बदन दिखाई।
मुनि ने कहा, हे सुख के निधान, सुख देने वाले सुख के खजाने दोनों भाई, जाके नगर देख आओ और अपने सुंदर मुख दिखला करके सब नगर वासियों के नेत्रों को भी सफल करो।
मुनि पद कमल बंदी दो भ्राता, चले लोक लोचन सुखदाता। बालक वृंद देखी अति शोभा, लगे संग लोचन मनुलोका।
सब लोगों के नेत्रों को सुख देने वाले दोनों भाई उनके चरण कमलों में वंदना करके चल पड़े। और जैसे ही वो चले नगर में तो बालकों के झुंड इनके इनको देख करके, इनकी शोभा को देख करके उनके साथ चल पड़े। अरे ये दोनों बालक कहाँ से आए हैं, और उनके साथ साथ जा रहे हैं। और उनके आंख और मन दोनों लुभ लुभा गए थे उनकी सौंदर्यता को, अनुपम सौंदर्यता को देख के।
पीत बसन परिकर कटि भाथा, चारु चाप सर सोहत हाथा। तन अनुहरत सुचंदन खोरी, श्यामल गौर मनोहर जोरी।
दोनों भाइयों राम लक्ष्मण के पीले रंग के वस्त्र हैं, कमर पे पीले दुपट्टों में तरकस बंधा हुआ है जो बाण जिसमें रखते हैं। हाथों में सुंदर धनुष बाण सुशोभित है। श्याम और गौर वर्ण के शरीर के हिसाब से, उनके हिसाब से जिस रंग का चंदन अधिक अच्छा लगे उसी रंग का चंदन उनके ऊपर लगा हुआ है। और सांवले और गोरे रंग की मनोहर जोड़ी है, सुंदर जोड़ी है। सभी लोग उससे मंत्र मुग्ध होकर के देख रहे हैं।
के हरि कंदर बाहु विशाला, उरयति रुचिर नागमणिमाला। सुभग लोन सरसीरु लोचन, बदन मयंक ताप त्रय मोचन।
उनको सिंह के समान पुष्ट गर्दन है, जो गले का पिछला भाग है एकदम शेर के समान है, विशाल भुजाएं हैं, चौड़ी छाती है, अत्यंत सुंदर गज मुक्तों की माला उनके गले में है, सुंदर लाल कमल के समान नेत्र हैं और तीनों तापों को छुड़ाने वाला चंद्रमा के समान उन दोनों का मुख है।
कानन कनक फूल छवि देही, चितवत चितहि चोरी जनु लेही। चितवनी चारु भ्रिकुटि बर बाकी, तिलक रेख शोभा जनु चाकी।
उन दोनों भाइयों के कानों में सोने के अत्यंत सुंदर कर्ण फूल हैं और देखने वाले के चित्त को ही चुरा ले रहे हैं। उनकी चितवन जो दृष्टि है वो बड़ी सुंदर है, भौहें तिरछी और सुंदर हैं, माथे पर तिलक की रेखाएं ऐसे सुंदर लग रही हैं मानो कि शोभा पर मुहर लगा दी गई हो। शोभा पे ही मुहर लगाई, क्योंकि उनका मुख सुंदर है, उसके ऊपर वो तिलक जो है एक मुहर के समान लग रहा है।
रुचिर चौतनी सुभग सिर, मेचक कुंचित केस, नख सिख सुंदर बंधु दो, शोभा सकल सुंदेश।
उस सिर पे, उस माथे पे तिलक है और ऊपर सिर पर सुंदर चौकोनी टोपियां बनी हुई हैं, टोपियां धारण किए हुए हैं, काले और घुंघराले बाल हैं। दोनों भाई नख से लेकर के सिख तक, एड़ी से चोटी तक सुंदर हैं और सारी शोभा जहां चाहिए वैसा ही है। पूरा शरीर एकदम एक, बिल्कुल अनुकूल है, शोभा के धाम लग रहे हैं।
देखन नगर भूप सुत आए, समाचार पुरबासिन पाए। धाये धाम काम सब त्यागी, मनहु रंक निधि लूटन लागी।
जैसे ही नगरवासियों के पता चला कि दोनों राजकुमार नगर देखने के लिए आए हैं, वे सब अपना घर बार, सब काम काज सब छोड़कर ऐसे भागे मानो कि दरिद्र को धन खजाना लूटने को मिल पड़ा है, मिला हुआ है।
निरखि सहज सुंदर दो भाई, होई सुखी लोचन फल पाई। जुबती भवन झरोखिनी लागी, निरखई राम रूप अनुरागी।
स्वभाव से ही सुंदर दोनों भाइयों को देख करके सारे नगर के निवासी अपने नेत्रों का फल पाकर सुखी हो रहे हैं और युवतियां, युवती स्त्रियां अपने घर के झरोखों से लग करके, खिड़कियों से देख देख करके प्रेम सहित श्री रामचंद्र जी के रूप को निहार रही हैं।
कहीं परस्पर बचन सप्रीति, सखी कोटि काम छवि जीती।
सखीन कोटि काम
सुर नर असुर नाग मुनि माही, शोभायसि कहूँ सुनियत नाही।
सुर नर शोभा असी कहूँ सुनियति नाही। वे जो झरोखों में बैठे बैठे युवतियां बड़े आपस में बड़े प्रेम से बातें कर रही हैं कि हे सखी, इन्होंने तो करोड़ों कामदेवों की सुंदरता को भी जीत लिया है। मनुष्य, देवता, असुर, नाग और मुनियों में भी ऐसी शोभा कहीं सुनने को भी नहीं आती। इतने सुंदर ये दोनों राजकुमार हैं। विष्णु चारि विधि मुख
विष्णु चारि भुज विधि सुमुख चारी, विकट बेस मुख पंच पुरारी।
बिकट बेस
अपर देव अस को नहीं आही, यह छवि सखी पटिरिया जाई।
अपर देव यह छवि सखी पटतरिय जाही। भगवान विष्णु के तो चार भुजाएं हैं, चार हाथ हैं, ब्रह्मा जी के चार मुख हैं, शिव जी का तो कहना ही नहीं है, उनका तो भयानक वेश है, उनके पांच पांच मुंह हैं। हे सखी, और कोई देवता ऐसा नहीं है जो कि इनकी सुंदरता की तुलना कर सके।
बै किशोर सुषमा सदन श्याम गौर सुख धाम, अंग अंग पर बारी हैं कोटि कोटि सत काम।
वो युवतियां बातें कर रही हैं कि इनकी किशोर अवस्था है और ये सुंदरता के घर, सांवली और गोरे रंग के और सुख के खजाने हैं। इनके अंग अंग पे करोड़ों अरबों कामदेवों को न्यौछावर कर दे सक किया जा सकता है। इतनी सुंदरता इनके शरीर में है।
कहूँ सखी अस को तनु धारी, जो न मोहय रूप निहारी। को प्रेम बोली मृदु बानी, जो मैं सुना सो सुनहु सयानी।
एक सखी बोली, हे सखी, कहो ऐसा कौन शरीरधारी होगा, शरीर धारण करने वाला होगा, जो इस रूप को देखकर मोहित न हो जाए। अर्थात यह रूप चाहे वो जड़ हो चाहे चेतन हो, सभी को मोहित करने वाला है। तो दूसरी सखी बोली प्रेम सहित कि हे सयानी, हे सखी सुनो, मैंने जो सुना है वो मैं बताती हूँ।
एक दशरथ के डोटा, बाल मरालन के कल जोटा।
ए दो दशरथ जोटा, मुनि
मुनि कौशिक मख के रखवारे, जिन रन अजिर निशाचर मारे।
बोली कि मैंने सुना है कि ये दोनों राजकुमार महाराज दशरथ के बेटे हैं, बाल राजहंसों का सा सुंदर जोड़ा है और ये मुनि विश्वामित्र की यज्ञ की रक्षा करने के लिए आए हुए हैं और इन्होंने युद्ध के मैदान में राक्षसों को मारा है।
श्याम गात कल कंज बिलोचन, जो मारिच
सुबहु मधुमोचन।
कौशल्या सुत सो सुख खानी, नाम राम धनु सायक पानी।
इनमें से जो श्याम शरीर वाला है, श्याम शरीर का है और सुंदर कमल जैसे जिसके नेत्र हैं और जो कि मारीच और सुबाहु के घमंड को भी चूर करने वाले हैं और सुखों की खान हैं, हाथ में धनुष बाण लिए हुए हैं, वे कौशल्या जी के पुत्र हैं और इनका नाम राम है।
गौर किशोर बेसुबर काछे, कर सर चाप राम के पाछे। लक्ष्मण नाम राम लघु भ्राता, सुनु सखी तासु सुमित्रा माता।
और ये जो दूसरे हैं जिनका रंग गोरा है और किशोर अवस्था के हैं और जो सुंदर वेश बनाए हैं, हाथ में धनुष बाण लिए हैं और श्री राम जी के पीछे पीछे चल रहे हैं, वे इनके छोटे भाई हैं और इनका नाम लक्ष्मण है और सखी इनकी माता का नाम सुमित्रा है।
विप्र काज करि बंधु दो, मग मुनि बधूधार। आए लेखन चाप मख, सुनि हरसि सब नार।
ये जो दोनों भाई हैं ये मुनि विश्वामित्र का काम करके रास्ते में मुनि गौतम की स्त्री अहिल्या का भी उद्धार करके और फिर यहाँ धनुष यज्ञ देखने आए हुए हैं। ये जब सखी ने बताया तो सारी स्त्रियां बड़ी प्रसन्न हो गईं, खुश हो गईं।
देखी राम छवि को कही, जानकी बरु अहई।
एक जो
जो सखी नहीं देख नर नाहू, पन परिहरि हठि करई विवाहू।
श्री रामचंद्र जी की सुंदरता को देख करके एक सखी कहने लगी, अरे ये तो बिल्कुल जानकी सीता जी के योग्य वर है और हे सखी, यदि राजा इन्हें देख लें तो अपनी सारी प्रतिज्ञा भूल जाएंगे और जबरदस्ती इनकी शादी कर देंगे, इतनी सुंदरता इनकी है।
को कहे भूपति पहचाने, मुनि समेत सादर सनमाने। सखी परंतु पनुराहु न तजई, विधि बस हठि अविवेकहि भजई।
फिर किसी स्त्री ने कहा, नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, राजा ने तो पहले ही इन्हें पहचान लिया है, मुनि के सहित इनका आदर पूर्वक सम्मान भी किया है, ले आके महल में रखा है, परंतु हे सखी, राजा अपना प्रण नहीं छोड़ने वाले हैं। वो बड़े होन वह हो, जो होनी होगी उसी के वशीभूत होकर के हठ हठ पूर्वक ये मूर्खता वाला जो अपनी प्रतिज्ञा है उसी का आश्रय लिए हुए हैं, अपने प्रण पे अड़े रहने की मूर्खता नहीं छोड़ रहे हैं।
को कह जौ भल अहै विधाता, सब कह सुनिय उचित फल दाता।
तो
तो जानकी ही मिलहि बरु येहू, नाहिन आली हाँ संदेहू।
फिर एक सखी कहती है कि यदि विधाता भले हैं, बड़े अच्छे हैं, ऐसा सुना जाता है कि वे सबको उचित फल देते हैं, तो जानकी जी को यही वर मिलेगा। हे सखी, इसमें कोई संदेह नहीं है।
जौ विधि बसे अस बनय संजोगु, तो कृत कृत्य होई सब लोगु। सखी हमरे आरती अति ताते, कबहु कये आवहि यही ताते।
जो भगवान की इच्छा हुई और ऐसा संयोग बन गया तो हम सब लोग कृतार्थ हो जाएंगे। ऐसा सखियां आपस में बात करने लगी और बोली, हे सखी, मेरे तो मन में इतनी अधिक आतुरता हो रही है कि अगर इनकी शादी हो गई तो इस रिश्ते के नाते ही यहाँ आके रहेंगे तो हम लोग उनका दर्शन पा जाएंगे।
नाहित हम कहूँ सुनहु सखी, इन कर दर्शन दूर। यह संकट तब होई जब पुण्य पुरा कृति भूर।
और अगर ये विवाह नहीं हुआ तो हे सखी सुनो, हमको तो इनके दर्शन दुर्लभ हो जाएंगे। यह संयोग तभी बन सकता है जब हमारे पूर्व जन्मों के पूर्व जन्मों के ढेर सारे पुण्य होंगे, तभी ये संयोग बनेगा कि भगवान उनका विवाह सीता जी से हो जाएगा और हम इनके दर्शन इसी बहाने करते रहेंगे। इस तरह से सभी सखियां इस गांव की, नगर की अपने तरह तरह से विवाद कर रही हैं, बातें कर रही हैं, कैसे होगा, क्या होगा, और फिर क्या आगे फिर सीता जी का राम जी से मिलन होता है, ये हम करेंगे अगले प्रसंग में। आज के लिए बस इतना ही। तब तक प्रेम से बोलिए
सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय, उमापति महादेव की जय, राधावर कृष्ण चंद्र की जय।